Hello dear parents, आज हम बेबी के लिए बहुत ही हेल्दी रेसिपी लेकर आए हैं। बहुत ही टेस्टी ये रेसिपी रहेगी। ये हम बनाने वाले हैं सूजी से। आज हम बनाने वाले हैं सूजी का सेरेलैक्स बेबी के लिए। जैसे ही छः महीने का बच्चा होता है उसके बाद हम सॉलिड स्टार्ट करते हैं। तो जब भी हम बेबी को सॉलिड देना शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम उसे सेरेलैक्स देते हैं। तो ये हम घर पर बनाया हुआ सेरेलैक्स बेबी को खिलाएंगे। बहुत ही ज़्यादा प्रोटीन से भरा हुआ सेरेलैक्स है ये। इससे बेबी का हीमोग्लोबिन लेवल भी अच्छा रहता है, वेट गेन भी बहुत जल्दी होता है, साथ ही में बेबी की मसल्स ग्रोथ होती है, बेबी की हड्डियाँ मजबूत होती है। बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है ये। घर पर बना के आप अगर बेबी को खिलाते हैं तो बेबी हष्ट पुष्ट रहता है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले गैस ऑन करेंगे, उस पर एक पैन रखेंगे और उसमें हम डालेंगे एक कप सूजी। सूजी बहुत ही ज़्यादा बेबी के लिए अच्छा होता है, वेट गेन करने में मदद करता है। तो इसे हम लगातार चलाते हुए रोस्ट कर लेंगे दो से तीन मिनट तक अच्छे से। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक हरी इलायची, और इलायची के साथ भी इसे हम एक दो मिनट के लिए और रोस्ट कर लेंगे जब तक ये अच्छे से रोस्ट नहीं हो जाता। इसमें खुशबू नहीं आने लग जाती हल्की सी। कलर चेंज नहीं करना है, बस हमें थोड़ा सा रोस्ट करना है ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। अब ये रोस्ट हो गया है अच्छे से, तो अब हम इसे एक दूसरे प्लेट में निकाल लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे सेकंड चीज़, थोड़े से मूंगफली के दाने, और इसे भी हम रोस्ट कर लेंगे। बहुत ही हेल्दी सी रेसिपी बेबी के लिए बनके तैयार होने वाली है। अब जैसे ही थोड़ा सा रोस्ट हो जाता है उसके बाद हम इसमें डालेंगे बादाम। चार से पाँच हमें लेने हैं बादाम। बादाम के साथ दोनों को आपस में रोस्ट कर लेंगे। और रोस्ट करने के बाद हमने इसे प्लेट में निकाल लिया। इसे पूरी तरह से ठंडा करेंगे हम। पहले ठंडा होने के बाद मूंगफली के छिलके अलग कर देंगे और उसके बाद हमें लेना है ग्राइंडर जार और उसमें हम ये सारी चीज़ डाल देंगे। और डालने के बाद हमें एक फ़ाइन पाउडर बना लेना है पीस के। तो ये देखिए फ़ाइन बन गया है। अब इसे बनाना कैसे है, तो इसे हम एक पैन लेंगे, उसमें दो चम्मच डालेंगे सेरेलैक्स सूजी वाला, और ये हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा पानी। एक कप हमने पानी लिया है। पहले थोड़ा पानी डाल के इसे मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। फिर साथ में पूरा पानी डाल देंगे। आप इस रेसिपी को ज़्यादा बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं पंद्रह से बीस दिन के लिए। तो अब हम गैस को ऑन करेंगे और गैस पे इसे पका लेंगे चलाते हुए। तब तक पकाना जब तक ये अच्छा सा गाढ़ा ना हो जाए, पूरी तरह पकने चाहिए। देखिए पक गया है, अच्छे से गाढ़ा हो गया है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी, ये देखिए, और इसे भी मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। आप इसे मीठा करने के लिए इसमें गुड़ का पाउडर या मिश्री का पाउडर भी डाल सकते हैं।
तो अब ये पक के तैयार है, तो हम इसे बाउल में निकाल लेंगे। और जैसे ये थोड़ा सा ठंडा होता है तो हम बेबी को सर्व कर सकते हैं। बहुत ही हेल्दी और वेट गेनिंग रेसिपी है बेबी के लिए। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये बेबी का वेट गेन करने में मदद करता है, बेबी का मसल्स ग्रोथ करता है और मानसिक विकास के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। तो हमेशा अपने बच्चे को घर का बना हुआ ही सेरेलैक्स खिलाना चाहिए, जो बच्चे के लिए बहुत ही हेल्दी रहता है। तो आप इस तरह से एक बार ज़रूर ट्राई करना। अगर आपको रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करना, और जो लोग भी मेरे चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना, जिससे हम जो भी नए वीडियो अपलोड करेंगे उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो फिर हम आपसे मिलते हैं next time next new recipe के साथ। तब तक के लिए आप सभी को take care, bye bye, thanks for watching.